कटिहार के बरारी प्रखंड में कलयुगी गुरु ने शिक्षक और शिष्या के रिश्ते को शर्मसार कर दिया। मामला कटिहार के बरारी प्रखंड के प्राथमिक विद्यालय पिपरी बहिहार की है, जहां एक अधेड़ शिक्षक को छात्रा के साथ अश्लील हरकत करते हुए ग्रामीणों ने रंगे हाथ पकड़ा। फिर क्या था, ग्रामीणों ने शिक्षक की जमकर धुनाई कर दी और उसके बाद घंटों बंधक बनाकर विद्यालय के ही एक कमरे में बंद कर दिया। बड़ी मुश्किल से बरारी पुलिस ने शिक्षक को ग्रामीणों के चुंगल से मुक्त करवाकर थाना लाई। लेकिन गुरु और शिष्या के रिश्ते को शर्मसार करने वाले इस कलयुगी गुरु के कारनामे से ग्रामीण खासे आक्रोशित दिखे और इन्हें कड़ी सजा देने की मांग कर रहे हैं।
हमको फोन किया, वहाँ से आए, उसके बाद देखे एक शिक्षक को रूम में बंद करके रखा है। शिक्षक कुछ छेड़खानी किया यहाँ के एक बच्ची के साथ में।
तो ये जानकारी जो है प्रशासन को दे दिया गया है।
हाँ, प्रशासन को दे दिया गया है।
आपका परिचय?
जुगल किशोर मंडल, पंचायत समिति बिशनपुर।
जब यहाँ बंद किया तो एक ठो और बच्चा था इतना बड़ा, वो दौड़ के गया बोलने घर में, घर में बोलने गया तब उसका माई आया तो बच्चा जब निकला तो उसका पाछे पाछे मास्टर साहब वहाँ तक गए। और जब वहाँ हम लोग कहें कि आप शिक्षक होकर के, बूढ़ा होकर के लड़की को ये दशा किए हैं तो ये कैसे बच्चा लोग पढ़ेगा स्कूल में? तो नहीं, हम कुछ नहीं किए हैं, जानते हैं। वहाँ से जब सियान लोग हटा दिया, यहाँ लाया, तो जब यहाँ ललन सिंह अथी किया तो उसको पैर पकड़ लिया कि गलती करिए, माफ करिए, गलती हो गया है।
भागलपुर के बरारी थाना क्षेत्र के नया टोला स्थित हनुमान मेडिकल स्टोर में घुसकर दुकानदार नारायण और उसके सहयोगी दीपक की जमकर पिटाई कर दी गई। मारपीट के दौरान दुकानदार और उसके स्टाफ दोनों का सर फट गया और दोनों बुरी तरह से घायल हो गए, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने आनन फानन में दोनों को इलाज के लिए भागलपुर के मायागंज अस्पताल में भर्ती कराया। प्रत्यक्षदर्शी कामेश्वर यादव ने बताया कि पड़ोस के ही आठ दस युवक खुदरा नहीं देने का आरोप लगाते हुए दुकानदार और उसके स्टाफ के साथ बुरी तरह मारपीट करने लगे। इस दौरान दुकान के कैश काउंटर में रखे गए पैसे और दुकानदार के गले में पहना हुआ सोने का चैन भी लूट ले गए। दबी जुबान में प्रत्यक्षदर्शियों ने इसे रंगदारी का मामला भी बताया। वहीं पुलिस हर एक बिंदु पर छानबीन में जुट गई है। भागलपुर के लोदीपुर थाना क्षेत्र के सरमसपुर कोहड़ा में एक महिला की संदेहास्पद स्थिति में शव बरामद हुआ। मृतक महिला स्वीटी अवस्थी है, जिसके पति का नाम भोला अवस्थी है। घटना के बाबत मृतका के परिजनों ने बताया कि रात को कमरे में एसी लगे रहने की वजह से महिला को ठंड लगने लगी, जिसके कारण वह दूसरे कमरे में जाकर सो गई।
रात में ही कमरे में शॉर्ट सर्किट हो गया, जिस कारण महिला की जान चली गई और सुबह करीबन पाँच बजे परिजनों ने देखा कि कमरे से धुआं निकल रहा है। लोगों को अनहोनी का संदेह हुआ तो आनन फानन में दरवाजा तोड़ा गया, जिसके बाद देखा कि महिला की जली हुई बॉडी बिस्तर पर पड़ी हुई है। मृतका के देवर ने बताया कि इनकी शादी 2005 में हुई थी और दो बच्चे भी हैं। स्थानीय लोगों द्वारा मामले को आत्महत्या से भी जोड़ा जा रहा है। सबको पोस्टमार्टम के लिए Bhagalpur medical college postmortem house भेज दिया गया। वहीं अब जांच के बाद ही पता लग पाएगा कि आखिरकार महिला ने आत्महत्या की या मौत बिजली के शॉर्ट सर्किट की वजह से हुई है। यहाँ हम आपको बता दें कि स्वीटी का कल जन्मदिन भी था और जन्मदिवस की देर रात ऐसा क्या हुआ जिसके कारण स्वीटी की मौत हो गई, यह लोगों के जेहन में बार-बार सवाल खड़े कर रहा है। bhagalpur के पोक्सो कोर्ट ने नाबालिग के साथ दुष्कर्म मामले में एक दरिंदे को उसके गुनाह की सजा सुना दी है। कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा सुनाते हुए पच्चीस हजार का जुर्माना भी लगाया है और जुर्माने की राशि अदा नहीं करने पर छह माह अतिरिक्त कैद की भी सजा सुनाई है। वहीं कोर्ट ने सरकार को पीड़िता के गुजर बसर करने के लिए दो लाख रुपये मुआवजा देने का भी निर्देश दिया है। मामला सत्रह फरवरी 2018 का बताया जा रहा है, जब घोघा थाना क्षेत्र के मिर्जापुर गांव निवासी पचपन वर्षीय लक्ष्मण यादव ने गांव के ही एक नाबालिग को घास काटने के बहाने खेत में बुलाया और उसके साथ दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दे दिया। घटना के बाद लहूलुहान पीड़िता अपने घर गई और पूरी सच्चाई अपनी मां को बताई। बच्ची की गंभीर हालत को देखकर उसकी मां उसे लेकर घटनास्थल पर पहुंची और बच्ची द्वारा आरोपी लक्ष्मण यादव की पहचान की गई, जिसके बाद मां की शिकायत पर आरोपी लक्ष्मण यादव के खिलाफ घोघा थाना में मामला दर्ज कराया गया। पॉक्सो कोर्ट ने साढ़े तीन साल बाद अपने फैसले में आरोपी को एफएसएल की जांच में दोषी पाया और पीड़िता के समर्थन में छह गवाहों के बयान पर उसे अभियुक्त करार देते हुए आजीवन कारावास की सजा सुना दी। हालांकि कोर्ट के फैसले के बाद आरोपी ने खुद को निर्दोष बताया है और बेवजह फंसाने की बात कही है। जगदीशपुर प्रखंड कार्यालय में पंचायत आम चुनाव के मद्देनजर तमाम उम्मीदवार दिन भर प्रखंड कार्यालय में टहलते रहे और चुनाव चिन्ह के इंतजार में दिन भर इधर उधर करते रहे। अंत में वे लोग आक्रोशित भी दिखे। लोगों की भीड़ इस कदर थी कि लोग सोशल डिस्टेंस का तनिक भी पालन नहीं कर रहे थे। प्रखंड कार्यालय मुख्यालय में सोशल डिस्टेंस की जमकर धज्जियां उड़ती रही। वहीं चुनाव चिन्ह के लिए प्रत्याशियों में दिन भर उथल पुथल मची रही। वे लोग अपना चुनाव चिन्ह लेकर अपना प्रचार कार्य आरंभ करना चाह रहे थे। वहीं इस बाबत पूछे जाने पर प्रखंड विकास पदाधिकारी सह निर्वाची पदाधिकारी तरुण कुमार केसरी ने बताया कि आज नामांकन वापसी की अंतिम तिथि थी, इसके बाद ही हम लोग कुछ कर सकते थे। जिन जिन प्रत्याशियों ने नाम की वापसी के लिए आवेदन दिया है उनका नाम नेट पर लोड किया गया है।
उसके एक घंटे के बाद से हम लोग चुनाव चिन्ह आवंटित करने के संबंध में काम करेंगे। चुनाव खर्च की सीमा के संबंध में बीडीओ ने बताया कि जिला परिषद के सदस्यों के लिए एक लाख रुपए, मुखिया व सरपंच के लिए चालीस हजार, पंचायत समिति के लिए तीस हजार और वार्ड व पंच के लिए बीस हजार अधिकतम खर्च करने का प्रावधान रखा गया है। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर पूरे प्रदेश सहित भागलपुर जिले में राजनीतिक पारा धीरे धीरे चढ़ने लगा है। जिले में तीसरे चरण के चुनाव को लेकर नामांकन की प्रक्रिया भी काफी तेजी से हो रही है। जिले के अलग अलग प्रखंड और पंचायत में अलग अलग पदों पर काबिज होने के लिए योद्धा भी मैदान में आ डटे हैं और लगातार डोर टू डोर जनसंपर्क अभियान चलाकर मतदाताओं को अपने किए गए कार्यों और आगामी योजनाओं को बताकर अपनी ओर करने का प्रयास भी तेज कर दिया है। भागलपुर के गोराडीह प्रखंड में सातवें चरण में होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर गोराडीह प्रखंड के क्षेत्र संख्या 21 पूर्वी गोराडीह जिला परिषद सदस्य और प्रत्याशी प्रेमलता देवी अपने समर्थकों के साथ लगातार गोराडीह पूर्वी क्षेत्र के सभी आठ पंचायत का डोर टू डोर दौरा कर रही है और अपने किए गए विकास कार्यों का मेहनताना मांग रही है। प्रेमलता देवी को समर्थन देने और उनके साथ जनसंपर्क अभियान में भाग लेने भागलपुर की पूर्व महापौर वीणा यादव, समाजसेवी जिला पार्षद प्रतिनिधि और प्रेमलता देवी के पति धनंजय यादव, नीसू सिंह, सकलदेव मंडल, मुनीलाल यादव सहित दर्जनों कार्यकर्ता मुक्तापुर, पुन्नख, माल मोहनपुर, फरीदपुर, सतजोड़ी, चौमुख, सालपुर मुस्लिम टोला, कासिमपुर, गंगा करहरिया सहित कई गांवों का दौरा किया और लोगों से समर्थन मांगा। सिवान के बड़हरिया जदयू के पूर्व विधायक रह चुके श्याम बहादुर सिंह का एक और वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। आर्केस्ट्रा के दौरान स्टेज पर बाल बालाओं के साथ ठुमके लगाते देखे जा रहे हैं, वो भी उस टाइम जब कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए ऐसे कार्यक्रम पर रोक लगा दी गई है। इस दौरान लोगों की भीड़ भी है। ये वीडियो जीबी नगर तरवारा थाना क्षेत्र का दो दिन पहले का बताया जा रहा है। हालांकि हमारा चैनल इस वीडियो की पुष्टि नहीं करता है। अधिक कीमत पर यूरिया खाद बेचना उर्वरक विक्रेताओं को महंगा पड़ गया। जीरो टॉलरेंस नीति का उल्लंघन करने के कारण पांच उर्वरक विक्रेताओं पर एफआईआर दर्ज की गई है। इसके अलावा 26 विक्रेताओं के लाइसेंस को रद्द कर दिया गया है, जबकि इकसठ लाइसेंस को लंबित कर दिया गया है। जिला कृषि पदाधिकारी कृष्णकांत झा ने कहा कि उर्वरक से संबंधित किसी प्रकार की शिकायत पर जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई जा रही है। उन्होंने कहा कि जिस भी प्रखंड में इस तरह की शिकायत आ रही है उसके लिए जवाबदेही तय कर दी गई है। कृष्णकांत झा ने बताया कि यूरिया की सही कीमत पर बिक्री को लेकर कृषि निदेशक के निर्देश के बाद जिले में जीरो टॉलरेंस नीति अपनाई जा रही है। जिस भी खाद विक्रेता के खिलाफ शिकायत मिल रही है उसकी जांच कराई जा रही है और शिकायत सही पाए जाने पर कार्रवाई की बात की जा रही है।